Hello everybody, welcome to your channel THEBIOWORLD. हम लोग आज जा रहे हैं चैप्टर नंबर 22 के वीडियो नंबर 3 के बारे में बात करने वाले। वीडियो नंबर 3 का टाइटल है HYPOTHALAMUS. अगर आप ये वीडियो डायरेक्टली देख रहे हैं और आपको बेसिक क्लियर है तो ही आप ये वीडियो देखिए, अदरवाइज आप वीडियो नंबर 1 एंड वीडियो नंबर 2 देखने के बाद ही इस वीडियो पे आप फोकस कीजिए। इस वीडियो का नाम है HYPOTHALAMUS. तो आपको पहले दो वीडियो में हम लोगों ने सीखा हुआ था कि hormone होता क्या है, ENDOCRINEGLAND क्या होता है, EXOCRINEGLAND क्या होता है, हेटेरोक्राइन GLAND क्या होता है, होलोक्राइन GLAND क्या होता है, hormone के क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होते हैं। वो सारी प्रॉपर्टीज़ सीखने के बाद हम लोगों ने केमिस्ट्री ऑफ hormone मतलब केमिकल क्लासेस ऑफ hormone के बारे में हम लोगों ने बात किया था। अब आज हम लोग क्या बात करने वाले हैं, वीडियो नंबर 3 में हम लोग बात करने वाले हैं आपके पहले ENDOCRINEGLAND के बारे में, जो आपके एनसीईआरटी के सिलेबस में सबसे पहले है और इसको हम बोलते हैं HYPOTHALAMUS. अब आप ये पहली बात अच्छे से समझ लो HYPOTHALAMUS के बारे में कि HYPOTHALAMUS जो होता है वो नर्वस इन नेचर है। बेसिकली ये जो HYPOTHALAMUS है ये एक एंडोक्राइन, ENDOCRINEGLAND के साथ साथ ये आपके ब्रेन का हिस्सा है, आपके ब्रेन का पार्ट है, मतलब ये नर्वस इन नेचर है। आई होप आप, अ, समझ पा रहे हो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि what exactly is the HYPOTHALAMUS. HYPOTHALAMUS is a basal part of diencephalon. HYPOTHALAMUS जो होता है आपके डायनसेफेलॉन का बेसल पार्ट होता है, बट बहुत सारे बच्चों को ये कंफ्यूजन रहेगा कि डायनसेफेलॉन खुद में क्या होता है। ये जो डायनसेफेलॉन होता है वो खुद में आपके फोर ब्रेन का हिस्सा होता है। देखो मेरे प्यारे बच्चों, NERVOUSCOORDINATION में आप ये सीखेंगे कि आपके ब्रेन के तीन पार्ट होते हैं, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन। फोर ब्रेन जो आगे आता है, मिड ब्रेन जो मिडल में रहता है और हिंड ब्रेन जो सबसे लास्ट में आता है। अब ये जो फोर ब्रेन है ना, आपके ब्रेन का जो फर्स्ट पार्ट है फोर ब्रेन, उसका जो डायनसेफेलॉन होता है वो उसका एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। तो डायनसेफेलॉन के ब्रैकेट में मुझे ये लिखना होगा कि it is a part of fore brain. I think ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। अब हमको ये सवाल पूछना है कि इस HYPOTHALAMUS के अंदर, जैसे कि मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बता ही दिया हुआ है कि ड-, ये जो HYPOTHALAMUS है ये ब्रेन का हिस्सा है, ब्रेन का कंपोनेंट है। अगर ये ब्रेन का हिस्सा है, अगर ये ब्रेन का कंपोनेंट है, तो ये कौन से सेल से बना होगा, कौन से टिश्यू से बना होगा? आपको पता है कि BIOLOGY में चार टाइप के टिश्यू होते हैं, एपिथेलियल टिश्यू, nervous tissue, muscular tissue, connective tissue. और उन सब में ये जो HYPOTHALAMUS होता है वो न्यूरॉन से बना होता है। It is made up of nervous tissue और ये न्यूरॉन से बना होता है। तो हमको ये समझना है कि HYPOTHALAMUS, HYPOTHALAMUS के अंदर है क्या। तो HYPOTHALAMUS consist of neurosecretory cell. इसके अंदर न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स पाए जाते हैं। आ, क्या होता है न्यूरोसिक्रेटरी सेल? न्यूरोसिक्रेटरी सेल, इसका नाम इसका काम बताता है। ये वो सेल कहलाता है जो सिक्रीट करता है। अरे क्या सिक्रीट करता है? HORMONE सिक्रीट करता है। जब कोई भी न्यूरोसिक्रेटरी सेल कोई भी HORMONE सिक्रीट करता है तो उस HORMONE को हम न्यूरो HORMONE कहते हैं। आप इस बात को अच्छे से समझ लीजिए कि न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स होता है, इसको हम एकदम प्यार से या एकदम कॉमनली हम इसको न्यूक्लियाई कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूक्लियाई। अब ये जो न्यूक्लियाई होता है या ये न्यूरोसिक्रेटरी जो सेल्स होता है ये HORMONE प्रोड्यूस करता है और इस HORMONE को हम न्यूरो HORMONE बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको? न्यूरो HORMONE। न्यूरो मतलब न्यूरॉन, HORMONE मतलब CHEMICAL MESSENGER, CHEMICAL MESSENGER which is produced by neuron. मतलब यहाँ पे जो न्यूरॉन है वो सिक्रीटरी इन फंक्शन है, ये HORMONE को प्रोड्यूस करता है, इसलिए हम इसको न्यूरो HORMONE बोलते हैं। अब HYPOTHALAMUS में जो भी न्यूरो HORMONE होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के होते हैं। पहले टाइप को हम लोग बोलते हैं RELEASINGFACTOR और दूसरे टाइप को हम बोलते हैं इनहिबिटरी फैक्टर। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये जो न्यूरो HORMONE है आप अच्छे से समझ लेना, न्यूरो HORMONE इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये CHEMICAL MESSENGER है, बट इसको सिक्रीट करने वाला कौन है? इसको सिक्रीट करने वाला न्यूरॉन है। Yes sir, is that clear? और इसको हम बोलते हैं न्यूरोसिक्रेटरी सेल। इसको प्यार से या कॉमनली हम न्यूक्लियाई बोलते हैं। ये जो न्यूरो HORMONE होता है वो दो टाइप में पाया जाता है, एक RELEASINGFACTOR बोलते हैं और दूसरे को हम इनहिबिटरी फैक्टर बोलते हैं। RELEASINGFACTOR, अगर आपको ये नाम पसंद नहीं है तो आप रिलीजिंग HORMONE भी इसको बोल सकते हो। Is that clear? अब RELEASINGFACTOR का क्या काम है और इनहिबिटरी फैक्टर का काम क्या है, ये बात हमको सीखनी है।
RELEASINGFACTOR जो फैक्टर होता है ये PITUITARYGLAND को स्टिमुलेट करता है। किसको स्टिमुलेट करता है? PITUITARYGLAND को। हमेशा याद रखना ये वही PITUITARYGLAND है जिसको आप बचपन से master gland of the body या master endocrinegland of the body या smallest gland of the body आप इसको हमेशा बोलते हैं। PITUITARYGLAND आपके बॉडी का मास्टर ENDOCRINEGLAND है, मास्टर है, मास्टर, मास्टर मतलब master. Yes sir, is that clear? लेकिन आ, आपको ये समझना होगा कि PITUITARYGLAND को हम लोग मास्टर ENDOCRINEGLAND क्यों बोलते हैं। आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में इसको जरूर सीखा होगा कि PITUITARYGLAND को मास्टर ENDOCRINEGLAND हम बोलते हैं। हम इसलिए इसको मास्टर ENDOCRINEGLAND बोलते हैं क्योंकि ये आपके बॉडी के अदर ENDOCRINEGLAND को या most of the ENDOCRINEGLAND को ये कंट्रोल करता है। लेकिन जब भी HYPOTHALAMUS की बात आती है तो इस HYPOTHALAMUS को मैं सुपर मास्टर बोलता हूं। क्या बोलता हूं मैं? This hypothalamus is called as a super master. I think concept आपको क्लियर हो गया है। आप जरा इस डायग्राम को फोकस कर लीजिए, आप इस डायग्राम को फोकस कर लीजिए और डायग्राम के बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। ये जो स्ट्रक्चर है जो आपको मेरे हाथ के नीचे दिखाई दे रहा है, इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं PITUITARYGLAND। क्या बोलते हैं? PITUITARYGLAND। PITUITARYGLAND में दो हिस्से होते हैं। इस पार्ट को हम लोग बोलते हैं न्यूरोहाइपोफाइसिस और इस पार्ट को हम लोग बोलते हैं एडिनोहाइपोफाइसिस। मैं नाम लिखता हूं। तो आप सभी को समझ में आ गया कि ये जो पार्ट होता है PITUITARYGLAND, इसके इस साइड के पार्ट को हम न्यूरोहाइपोफाइसिस बोलते हैं और ये जो पार्ट है इसको हम एडिनोहाइपोफाइसिस बोलते हैं। समझ में आया? तो आप देख सकते हैं PITUITARYGLAND में हाइपोफाइसिस वर्ड कॉमन है। तो ये जो PITUITARYGLAND होता है इसको हम प्यार से PITUITARYGLAND का दूसरा नाम होता है हाइपोफाइसिस। क्या बोला मैंने, आप रिपीट कीजिए। ये जो PITUITARYGLAND है इसको हम दूसरे नाम से पुकारते हैं जिसका नाम है हाइपोफाइसिस। कॉन्सेप्ट क्लियर है? Very good. तो ये जो हम लोगों का PITUITARYGLAND है इसमें दो पार्ट होते हैं, एडिनो, एडिनोहाइपोफाइसिस एंड न्यूरोहाइपोफाइसिस।
अब अगर ये स्ट्रक्चर PITUITARYGLAND है तो ये स्ट्रक्चर जो है, जो मेरे हाथ के नीचे है, ये जो ग्रीन एरिया है, इस पार्ट को हम लोग HYPOTHALAMUS कंसीडर करते हैं। क्या कंसीडर करते हैं? HYPOTHALAMUS. और आपको मिश्रा सर ने अभी-अभी क्या बताया, HYPOTHALAMUS वो स्ट्रक्चर कहलाता है जो न्यूरोसिक्रेटरी सेल से बन जाता है, उसको हम प्यार से न्यूक्लियाई कह जाता है। तो ये न्यूरोसिक्रेटरी सेल से बना हुआ है, मतलब ये न्यूरॉन से बना हुआ है। ये जो न्यूरॉन, ये जो न्यूरॉन है, ये कोई कॉमन न्यूरॉन नहीं है, ये वो न्यूरॉन है जो कि सिक्रीटरी इन फंक्शन है, क्योंकि ये न्यूरो HOEMONE को सिक्रीट करता है। क्लियर है? तो इस न्यूरॉन को हम न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स बोलते हैं या न्यूरोसिक्रेटरी न्यूरॉन्स भी बोल सकते हैं। We call this structure as a neurosecretory cell. और यही है हम लोगों का HYPOTHALAMUS। और ये जो HYPOTHALAMUS है, ये दो टाइप के HOEMONE को प्रोड्यूस करता है, एक RELEASINGFACTOR HOEMONE और एक है इनहिबिटरी फैक्टर HOEMONE। आपको ये अंडरस्टैंड करना चाहिए कि ये जो RELEASINGFACTOR HOEMONE है ये क्या करेंगे, ये स्टिमुलेट करेंगे। स्टिमुलेट करना मतलब क्या होता है, मैं जरा एक फ्लो चार्ट लिखता हूं, then I will explain you again. तो ये जो RELEASINGFACTOR है ये स्टिमुलेट करता है। स्टिमुलेट करने का मतलब क्या होता है? स्टिमुलेट करने का मतलब होता है एक्टिवेट करता है, प्रमोट करता है, मोटिवेट करता है और फोर्स करता है। यस सर, आई थिंक आपको कोई एक वर्ड तो समझ में आया होगा। This RELEASINGFACTOR is going to stimulate, activate the adenohypophysis. What is this adenohypophysis? This adenohypophysis is nothing but the part of the PITUITARYGLAND. मतलब बेसिकली ये PITUITARYGLAND को स्टिमुलेट कर रहा है, एक्टिवेट कर रहा है। अब ये इसको PITUITARYGLAND को एक्टिवेट क्यों कर रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। ये PITUITARYGLAND को इसलिए एक्टिवेट कर रहा है to secrete the hormones of pituitary. मतलब पिट्यूटरी अपना HOEMONE सिक्रीट नहीं कर पाएगा जब तक RELEASINGFACTOR स्टिमुलेट करता है, फोर्स करता है, एक्टिवेट करता है PITUITARYGLAND को। यस सर, तो आप ध्यान से समझिए, ये न्यूरो HOEMONE का पहला टाइप है RELEASINGFACTOR, या इसको हम रिलीजिंग HOEMONE बोलते हैं, या हम इसको प्यार से आरएफ बोलते हैं या आरएच बोलते हैं।
ये स्टिमुलेट करेगा एडिनोहाइपोफाइसिस को। क्या है ये एडिनोहाइपोफाइसिस? ये एक एंटीरियर PITUITARYGLAND है। ये PITUITARYGLAND को एक्टिवेट करेगा और जब PITUITARYGLAND एक्टिवेट होगा तो वो अपना hormone सिक्रीट करेगा। सो, आ, हम लोग क्या देखने जा रहे हैं, हम लोग एक एक एग्जाम्पल सीख लेते हैं। मतलब RELEASINGFACTOR का एक एग्जाम्पल यहाँ पे सीखेंगे और इनिबिटरी फैक्टर का एक एग्जाम्पल यहाँ पे हम लोग सीख लेते हैं, तो हम लोगों की अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी और फिर मैं दोबारा आपको एक बार ये चीज़ को बता दूंगा। इज़ दैट क्लियर? चलो अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देने जा रहा हूँ जो RELEASINGFACTOR या एग्जाम्पल रहेगा और एक एग्जाम्पल इनिबिटरी फैक्टर का।
उनका रिलीजिंग
एक hormone है जिसको हम बोलते हैं गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग hormone. आपको, अ, कुछ मीनिंग्स लिखनी होगी। गोनेडोट्रोपिन, आप सबसे पहले वर्ड गोनेड का मतलब लिख लीजिए, देन ट्रोपिन का मीनिंग आप लिख लीजिए। काइंडली फोकस। गोनेड का मतलब होता है सेक्स ऑर्गन। गोनेड का मीनिंग होता है सेक्स ऑर्गन। ये जो सेक्स ऑर्गन होता है ये टेस्टिस हो सकता है इन केस ऑफ मेल, ये ओवरी हो सकता है in case of female. So gonad का मतलब होता है सेक्स ऑर्गन और ट्रोपिन का मतलब होता है ग्रोथ और डेवलप करना। आप इसका भी मीनिंग लिख लीजिए। ट्रोपिन का मतलब होता है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करना। यस सर। सो गोनेडोट्रोपिन, गोनेडो मतलब गोनेड मतलब सेक्स ऑर्गन मतलब टेस्टिस मतलब ओवरी। यस सर। ट्रोपिन का मतलब होता है growth and development. Growth and development of testis और ओवरी इज कॉल्ड गोनेडोट्रोपिन। तो गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग hormone, ये रिलीजिंग hormone है, मतलब ये एक न्यूरो hormone है, मतलब कि ये प्रोड्यूस करता है HYPOTHALAMUS. अब ये जो hormone है, ये जो RELEASINGFACTOR है, ये PITUITARYGLAND को एक्टिवेट करेगा, एडिनोहाइपोफाइसिस को एक्टिवेट करेगा। मैं एडिनोहाइपोफाइसिस की जगह पे मैं इसको PITUITARYGLAND लिखता हूँ, PITUITARYGLAND को एक्टिवेट करेगा।
जब PITUITARYGLAND एक्टिवेट होगा, स्टिमुलेट होगा, तो वो एक HOEMONE को सिक्रीट करेगा जिसको हम बोलते हैं गोनेडोट्रोपिन। तो आई थिंक आपको समझ में आया। मैंने आपको बताया कि रिलीजिंग HOEMONE स्टिमुलेट करेगा एडिनोहाइपोफाइसिस को to secrete hormones of PITUITARYGLAND। वही एग्जाम्पल मैंने दिया हुआ है, एक HOEMONE का एग्जाम्पल दिया हुआ है, गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग HOEMONE। ये वो रिलीजिंग HOEMONE है जो PITUITARYGLAND को एक्टिवेट करेगा to secrete gonadotropin hormone. Concept clear है आपको? और ये गोनेडोट्रोपिन HOEMONE क्या करेगा? ये आपके टेस्टीज और ओवरीज का ग्रोथ और डेवलपमेंट करेगा। गोनेडोट्रोपिन, इसका नाम इसका काम बताता है, ये गोनेड का डेवलपमेंट और ग्रोथ कर जाता है, इसलिए दुनिया इसको गोनेडोट्रोपिन कह जाता है। गोनेडो मतलब गोनेड, ट्रोपिन का मतलब growth and development, growth and development of gonad is called gonadotropin. या ओके, तो आपको ये एग्जाम्पल समझ में आया। देखिए, गोनेडोट्रोपिन एक PITUITARYGLAND का HOEMONE है जी। हमारा नेक्स्ट लेक्चर PITUITARYGLAND के बारे में होगा, तो उस समय गोनेडोट्रोपिन क्या करता है, किसका डेवलपमेंट करता है, कैसे करता है, गोनेडोट्रोपिन कितने टाइप के HOEMONE है, इसका एग्जाम्पल क्या है, वो सारी बातें हम लोग डिस्कस करेंगे। फिलहाल आपको ये समझना है कि रिलीजिंग HOEMONE का फंक्शन क्या है। तो गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग HOEMONE का फंक्शन है PITUITARYGLAND को एक्टिवेट करना ताकि ये गोनेडोट्रोपिन नाम का HOEMONE सिक्रीट कर सके। इसका मतलब ये भी होता है कि hypothalamus, hypothalamus PITUITARYGLAND को अपने hormones के द्वारा, अपने RELEASINGFACTOR के द्वारा, अपने न्यूरो HOEMONE के द्वारा इसको कंट्रोल करता है। अब इसी सेम चीज़ का मैं आपको दूसरा एग्जाम्पल भी दे देता हूँ ताकि कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी बरकरार रहे। न्यूरो HOEMONE RELEASINGFACTOR के साथ साथ इनहिबिटरी फैक्टर भी होता है। क्या होता है ये इनहिबिटरी फैक्टर, पहले ये समझ लीजिए। इनहिबिटरी फैक्टर इनहिबिट करता है। इनहिबिट करने का मतलब होता है स्टॉप करना, प्रिवेंट करना, रोक देना, बंद कर देना, मार देना, नहीं होने देना। यस सर, ये सारे मीनिंग्स होते हैं इनहिबिट का। तो इनहिबिटरी RELEASINGFACTOR स्टिमुलेट करता है, तो इनहिबिटरी फैक्टर इनहिबिट करता है। किसको इनहिबिट करता है? एडिनोहाइपोफाइसिस को, which is nothing but the PITUITARYGLAND। और ये PITUITARYGLAND को स्टॉप करता है, स्टॉप करता है या प्रिवेंट करता है secretion of pituitary hormone. I think this concept is clear. तो हम लोग इसका भी एक एग्जाम्पल सीख लेते हैं। एग्जाम्पल है।
एग्जाम्पल है ग्रोथ hormone इनहिबिटरी फैक्टर। तो ये इनहिबिटरी फैक्टर को हम IF से रिप्रेजेंट करते हैं, RELEASINGFACTOR को हम रिलीजिंग आर एफ या आर एच से रिप्रेजेंट करते हैं। ये इसका शॉर्ट फॉर्म है, ये आप हमेशा याद रखना। ये जो growth hormone inhibitory factor, growth hormone inhibitory factor, ये जो चार वर्ड्स हैं, ये चार वर्ड्स को प्यार से बोल, बोला जाता है somatostatin hormone. Growth hormone inhibitory factor का दूसरा नाम है सोमैटोस्टैटिन। देखो इसका नाम है सोमैटोस्टैटिन। सोमैटो मतलब बॉडी सेल होता है, मीनिंग लिखो, सोमैटो मतलब बॉडी सेल, स्टैटिन का मतलब होता है स्टैटिक करना, रोक देना, स्टॉप करना। सोमैटो मतलब बॉडी और स्टैटिन मतलब स्टॉप करना, बॉडी का ग्रोथ स्टॉप करना। क्या बोला मैंने? सोमैटो मतलब बॉडी, स्टैटिन मतलब स्टॉप करना। Stopping the growth of body is called somatostatin. Somatostatin वो hormone कहलाता है, HYPOTHALAMUS के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है और ये PITUITARYGLAND को इनहिबिट करता है ताकि PITUITARYGLAND ग्रोथ hormone सिक्रीट ना करे। यस सर, कॉन्सेप्ट क्लियर है। Growth hormone inhibitory factor nothing but the somatostatin. Somatostatin मतलब, uh, somatostatin will stimulate the PITUITARYGLAND, inhibit the PITUITARYGLAND, not stimulate, inhibit the PITUITARYGLAND to stop the secretion of growth hormone. देखिए इसका नाम है growth hormone inhibitory factor. Growth hormone को इनहिबिट करने वाला hormone. जब भी ये hormone HYPOTHALAMUS के द्वारा सिक्रीट किया जाता है तो ये PITUITARYGLAND को बोलता है कि PITUITARYGLAND तू अब ग्रोथ hormone सिक्रीट नहीं करना, ग्रोथ hormone प्रोड्यूस नहीं करना। अगर ग्रोथ hormone नहीं आएगा तो बॉडी का ग्रोथ रुक जाएगा, थम जाएगा, स्टॉप हो जाएगा, इनहिबिट हो जाएगा। इसलिए इसको हम इनहिबिटरी hormone बोलते हैं। आई थिंक कॉन्सेप्ट क्लियर है। यस सर। सो, आ, हमने अभी अभी, आ, ये बेसिक इंट्रोडक्शन है जो हमने अभी सीखा हुआ है और इसके HYPOTHALAMUS के सभी hormones के बारे में हम सीखेंगे। मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। What is HYPOTHALAMUS? HYPOTHALAMUS is a basal part of diencephalon. क्या है डाइंसेफेलॉन? ये आपके फोर ब्रेन का एक पार्ट है।
HYPOTHALAMUS के अंदर क्या होता है? इसके अंदर न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स होते हैं। ये जो न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स है इसको प्यार से क्या बोलते हैं? इसको प्यार से न्यूक्लियाई बोलते हैं। ये जो न्यूक्लियाई है ये सिक्रीट करता है। क्या सिक्रीट करता है? HOEMONE. ये HOEMONE न्यूरॉन प्रोड्यूस करता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं न्यूरो HOEMONE. ये न्यूरो HOEMONE दो टाइप के होते हैं, RELEASINGFACTOR and inhibitory factor. RELEASINGFACTOR stimulate करता है, इनिबिटरी फैक्टर इनहिबिट करता है। ये स्टिमुलेट करता है PITUITARYGLAND को, ये इनहिबिट करता है PITUITARYGLAND को। ये स्टिमुलेट करता है to secrete the hormones of pituitary और ये स्टॉप करता है to secrete the hormone of pituitary. Releasing का हमने एग्जाम्पल सीखा हुआ था, जो एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है, गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग HOEMONE. और ये HOEMONE जब HYPOTHALAMUS सिक्रीट करता है तो ये PITUITARYGLAND को गोनेडोट्रोपिन का सिक्रीशन चालू करने के लिए या स्टार्ट करने के लिए, करने के लिए बोलता है। लेकिन जब गोने-, ग्रोथ HOEMONE इनिबिटरी फैक्टर या सोमैटोस्टैटिन HOEMONE आता है तो ये PITUITARYGLAND को बोलता है कि भैया तुम ग्रोथ HOEMONE का सिक्रीशन बंद कर दो। अब मैं इसको मिटाता हूँ, फिर मैं और आगे चर्चा करता हूँ। चलो एवरीबॉडी, तो अब हम आगे पढ़ते हैं कि HYPOTHALAMUS के बारे में हम आगे का पार्ट पढ़ते हैं। अभी अभी आपने सीखा कि HYPOTHALAMUS जो होता है वो नर्वस इन नेचर है और आपके बॉडी में जो स्पाइनल कॉर्ड होता है, जो नर्वस सिस्टम होता है, वो कौन बनाता है? It is going to be originated from the ectoderm. अब हम HYPOTHALAMUS के आगे के पॉइंट्स के बारे में फोकस करने वाले हैं। अब सबसे पहला अभी का पॉइंट ये है कि HYPOTHALAMUS जो होता है वो नर्वस इन नेचर है। नर्वस का मतलब ये होता है कि वो न्यूरॉन से बना होता है। क्या आपको पता है कि न्यूरॉन कौन से लेयर से बनता है? हमारे बॉडी में हम जो होते हैं वो ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं। तीन जर्मिनेटिंग लेयर्स पाए जाते हैं, outer ectoderm, middle mesoderm, inner endoderm. और ये जो HYPOTHALAMUS होता है it is originated from the ectoderm. आपको ये भी समझना है कि ये जो HYPOTHALAMUS होता है वो हमारे PITUITARYGLAND को कंट्रोल करता है। PITUITARYGLAND में आप देख सकते हैं, इसको हम एंटीरियर पिट्यूटरी बोलते हैं और इसको हम पोस्टीरियर पिट्यूटरी बोलते हैं। तो HYPOTHALAMUS हमारे कौन से पार्ट को कंट्रोल करता है? तो हम ये जो HYPOTHALAMUS होता है वो हमारे दोनों पार्ट को कंट्रोल करता है, चाहे वो एंटीरियर पिट्यूटरी हो दैट इज एडिनोहाइपोफाइसिस हो, या पोस्टीरियर पिट्यूटरी हो दैट इज न्यूरोहाइपोफाइसिस हो। अब वो कंट्रोल कैसे करते हैं इसके बारे में इस समय हम लोग फोकस करने वाले हैं।
तो ये एंटीरियर पिट्यूटरी को भी कंट्रोल करता है और ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी को भी कंट्रोल करता है। ये जो स्ट्रक्चर है HYPOTHALAMUS, ये दोनों को कंट्रोल करता है। अब आपको ये समझना है कि एंटीरियर को कैसे कंट्रोल करता है और पोस्टीरियर को कैसे कंट्रोल करता है। ये समझने के लिए हम लोगों को इस डायग्राम पे और अच्छे तरीके से फोकस करना पड़ेगा। तो अगर आप फोकस करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि ये एडिनोहाइपोफाइसिस है और ये जो हिस्सा होता है, ये part, this particular part is called HYPOTHALAMUS. अब HYPOTHALAMUS न्यूरोसिक्रेटरी सेल से बना हुआ है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये, अ, ये दो ग्रुप ऑफ न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स हैं। अब ये जो न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स हैं ये न्यूरो HORMONE प्रोड्यूस करते हैं, जिसको हम बोलते हैं RELEASINGFACTOR या इनहिबिटरी फैक्टर। इसका मतलब ये एंटीरियर पिट्यूटरी को RELEASINGFACTOR और इनहिबिटिंग फैक्टर से कंट्रोल करता है। इसका मतलब, अ, इसका मतलब ये भी होता है कि, अ, ये जो न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स है ये कुछ HORMONE यहाँ पे प्रोड्यूस करेंगे और ये जो स्ट्रक्चर है ये कैपिलरीज है। ये जो स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं ये कैपिलरीज है और, अ, और ये जो ब्लू कलर का स्ट्रक्चर है इसको हम लोग वेन बोलते हैं। यस सर, तो ये HYPOTHALAMUS है और ये एंटीरियर पिट्यूटरी है जिसको हम एडिनोहाइपोफाइसिस भी इस समय बोल रहे हैं। अब यहाँ पे भी कैपिलरीज है और यहाँ पे भी कैपिलरीज है। क्या ऐसा कोई भी वेन, ये वेन है क्योंकि ये ब्लू कलर का है। आपको मालूम है BIOLOGY में ब्लू कलर वेन इंडिकेट करता है और रेड कलर आर्टरी इंडिकेट करता है। तो ऐसा कोई भी वेन जो एक साइड पे एक एंड पे कैपिलरीज है और इसके दूसरे एंड पे भी कैपिलरीज है, इज दैट क्लियर? ऐसा कोई भी वेन जिसके एक एंड पे भी कैपिलरीज है और दूसरे एंड पे भी कैपिलरीज है, उसको हम लोग बोलते हैं हाइपोफाइजियल पोर्टल वेन। तो ये जो स्ट्रक्चर है इसको हम बोलते हैं हाइपोफाइजियल पोर्टल वेन। आपको तो ये पता ही है कि पोर्टल क्या होता है। पोर्टल का मतलब होता है बस स्टॉप या रेलवे स्टेशन, जहां पे ब्लड स्टॉप होता है। अब ये जो वेन है ये एक तरी-, तरीके से HYPOTHALAMUS को, एक जगह पे HYPOTHALAMUS को और दूसरे जगह पे एंटीरियर पिट्यूटरी को कंट्रोल करती है या इसको कनेक्ट करती है, इसलिए हम इसको हाइपोफाइजियल पोर्टल वेन बोलते हैं। देखो मेरे प्यारे बच्चों, न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स हैं, HYPOTHALAMUS के हैं, ये रिलीजिंग HORMONE प्रोड्यूस करेंगे, ये इनिबिटरी HORMONE प्रोड्यूस करेंगे। ये HORMONE जो है अब ब्लड में आएगा। अब ब्लड में आने के बाद ये इस वेन से, कौन से वेन से, हाइपोफाइजियल पोर्टल वेन से ये ट्रैवल करेगा, ट्रैवल करेगा और ये यहाँ पे आएगा। यहाँ पे आएगा मतलब ये एडिनोहाइपोफाइसिस में आएगा, मतलब ये एंटीरियर पिट्यूटरी को आएगा और ये इसको स्टिमुलेट करेगा। अगर RELEASINGFACTOR आएगा तो सिक्रीशन चालू हो जाएगा, अगर इनिबिटरी फैक्टर आएगा तो सिक्रीशन बंद हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। सो, इसका मतलब ये होता है कि HYPOTHALAMUS एंटीरियर पिट्यूटरी को कंट्रोल तो करता है लेकिन डायरेक्ट कंट्रोल नहीं करता है, क्योंकि ये जो न्यूरॉन्स है वो नीचे तक नहीं आते हैं। यस सर, एंटीरियर पिट्यूटरी में नीचे तक नहीं आते हैं, लेकिन ये जो न्यूरॉन्स है HYPOTHALAMUS के वो पोस्टीरियर पिट्यूटरी में नीचे की तरफ आते हैं। आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई भी पोर्टल वेन या पोर्टल, आ, पोर्टल सिस्टम यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। यहाँ पे ये जो न्यूरॉन्स है HYPOTHALAMUS के वो डायरेक्टली एंड टू एंड यहाँ पे आते हैं ब्लड कैपिलरीज में, ये न्यूरोहाइपोफाइसिस में डायरेक्टली आते हैं, ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी में डायरेक्टली आते हैं। इसका मतलब मैं ऐसा बोल सकता हूं कि HYPOTHALAMUS एंटीरियर पिट्यूटरी को डायरेक्ट तरीके से कंट्रोल ना करके इनडायरेक्ट तरीके से कंट्रोल करता है via the RELEASINGFACTOR and inhibitory factor, लेकिन पोस्टीरियर पिट्यूटरी को वो डायरेक्टली कंट्रोल करता है। ये अंडरस्टैंडिंग आपको डेवलप होनी चाहिए।
आई थिंक ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है कि HYPOTHALAMUS कंट्रोल करता है एंटीरियर को भी और पोस्टीरियर को भी, लेकिन एंटीरियर को via RELEASINGFACTOR and inhibitory factor, but इसको ये डायरेक्टली कंट्रोल करता है क्योंकि पोस्टीरियर पिट्यूटरी में न्यूरॉन डायरेक्टली, अ, न्यूरोहाइपोफाइसिस या पोस्टीरियर पिट्यूटरी के पास आते हैं। कॉन्सेप्ट क्लियर है? अब आपको ये समझना है कि HYPOTHALAMUS अल्टीमेटली ये एंटीरियर पिट्यूटरी और पोस्टीरियर पिट्यूटरी दोनों को कंट्रोल में करता है। इसका मतलब ये क्लियर हो जाता है कि HYPOTHALAMUS एक सुपर मास्टर है, क्योंकि हमारा PITUITARYGLAND हम लोगों का मास्टर ENDOCRINEGLAND है, इसलिए हम HYPOTHALAMUS को सुप्रीम मास्टर या सुपर मास्टर या सुप्रीम कमांडर बोलते हैं। I think this part is, uh, very very clear to you. समझ में आ गया आपको ये पार्ट? ये सबसे डिफिकल्ट पार्ट है, आप इसको फोकस कर लीजिए। अब ये जो दूसरा पॉइंट है उसके बाद हम लोग तीसरे पॉइंट पे मूव ऑन करते हैं। तो अब तक आपको ये बात तो पता ही चल गया होगा कि ये जो HYPOTHALAMUS है ये ब्रेन का पार्ट है, मतलब ये नर्वस इन नेचर है, लेकिन ये PITUITARYGLAND जो कि ENDOCRINEGLAND है इसको कंट्रोल करता है। इसका मतलब HYPOTHALAMUS आपके बॉडी का वो कंपोनेंट होता है, वो हिस्सा होता है जो, जो एनाटॉमिकली आपके एंडोक्राइन सिस्टम और नर्वस सिस्टम दोनों को कनेक्ट करता है। ये बात मैं लिखता हूँ, HYPOTHALAMUS anatomically connect the nervous system with the endocrine system या ENDOCRINEGLAND, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब हम लोग जा रहे हैं बात करने की, अ, ये जो HYPOTHALAMUS होता है वो कौन से hormones को प्रोड्यूस करता है। तो HYPOTHALAMUS होता है वो एटलीस्ट 9 डिफरेंट HOEMONE को प्रोड्यूस करता है, जिसका हम लिस्ट बनाने वाले हैं। याद रखना मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है एटलीस्ट। एटलीस्ट का मतलब ये होता है कि ये कम से कम तो 9 HOEMONE प्रोड्यूस करेगा ही करेगा।
तो चलो हम, अ, सभी hormone का लिस्ट बनाते हैं। Is that clear? तो सबसे पहला hormone जो HYPOTHALAMUS सिक्रीट करेगा, जिसको हम लिस्ट में लिखते हैं ग्रोथ HORMONE RELEASINGFACTOR। ये जो ग्रोथ HORMONE RELEASINGFACTOR है वो हम दूसरा नाम बोलते हैं सोमैटोक्राइनिन। अब ये जो सोमैटोक्राइनिन है, ये, अ, दिस पर्टिकुलर HORMONE कॉल्ड सोमैटोक्राइनिन, ये स्टिमुलेट करेगा, ये RELEASINGFACTOR है, इसका मतलब ये स्टिमुलेट करेगा पिट्यूटरी को, एंटीरियर पिट्यूटरी को टू प्रोड्यूस ग्रोथ HORMONE। याद रखना मैंने क्या लिखा हुआ है, anterior pituitary. Number 2, growth HORMONE, growth HORMONE inhibitory factor. जैसे हम ग्रोथ HORMONE RELEASINGFACTOR को सोमैटोक्राइनिन बोलते हैं, उसी तरीके से ग्रोथ HORMONE इनहिबिटरी फैक्टर को हम सोमैटोस्टैटिन बोलते हैं। अब ये भी एंटीरियर पिट्यूटरी को स्टिमुलेट करेगा, लेकिन इस बार कुछ सिक्रीट करने के लिए नहीं, जबकि ग्रोथ HORMONE का सिक्रीशन स्टॉप करने के लिए। अब नंबर 2 के बाद हम लोग नंबर 3 के बारे में बात कर रहे हैं। नंबर 3 जो HORMONE प्रोड्यूस, अ, किया जाता है HYPOTHALAMUS के द्वारा, उसको हम लोग बोलते हैं PROLACTIN RELEASINGFACTOR। प्रोले-, PROLACTIN RELEASINGFACTOR या PROLACTIN रिलीजिंग HORMONE। अब ये जो PROLACTIN रिलीजिंग HORMONE है, ये स्टिमुलेट करेगा एंटीरियर पिट्यूटरी को to produce the HORMONE called PROLACTIN। Number 4 HORMONE PROLACTIN inhibitory factor. ये जो PROLACTIN इनहिबिटरी फैक्टर है, इसका दूसरा नाम है डोपामाइन।
और ये एंटीरियर पिट्यूटरी को सिक्री, एंटीरियर पिट्यूटरी को स्टिमुलेट करेगा to stop the secretion of prolactin. देखो PROLACTIN releasing hormone prolactin produce करेगा किसके द्वारा? एंटीरियर पिट्यूटरी के द्वारा। लेकिन PROLACTIN इनहिबिटरी HOEMONE है ना, इनहिबिटरी है, मतलब ये एंटीरियर पिट्यूटरी को बोलेगा कि तू PROLACTIN का सिक्रीशन स्टॉप कर दे। I think fourth point is also clear. लेकिन ये एटलीस्ट 9 HOEMONE है और we need, uh, some space. So, uh, number 4 के बाद हम लोग मूव ऑन करते हैं नंबर 5 HOEMONE. नंबर 5 HOEMONE का फुल फॉर्म क्या है? Melanocyte stimulating hormone releasingFactor. क्या नाम है? Melanocyte stimulating hormone RELEASINGFACTOR. तो मैं इसका फुल फॉर्म लिखता हूं ना। एवरीबॉडी, uh, एवरीबॉडी विल फोकस here. यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग HOEMONE ये इंटरमीडिएट लोब को स्टिमुलेट करेगा। अब ये इंटरमीडिएट लोब कहाँ पे है, जरा इसको समझने की कोशिश कीजिए। आ, आप देख सकते हैं कि, आ, ये जो हिस्सा है इसको न्यूरोहाइपोफाइसिस बोलते हैं, ये हिस्सा है वो एडिनोहाइपोफाइसिस है, और, आ, इन दोनों के बीच में can you see this green area? ये जो ग्रीन एरिया जो एडिनोहाइपोफाइसिस और न्यूरोहाइपोफाइसिस के बीच में जो आएगा वही तो इंटरमीडिएट लोब क्या है लाएगा। तो melanocyte stimulating hormone RELEASINGFACTOR वो इंटरमीडिएट लोब को स्टिमुलेट करेगा, एक्टिवेट करेगा, और अब ये intermediate lobe melanocyte stimulating hormone produce करेगा। अब ये मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग HOEMONE का क्या फंक्शन है, या ये PROLACTIN का क्या फंक्शन है, या ये, अ, यहाँ पे ग्रोथ HOEMONE का क्या फंक्शन है, ये सब पार्ट हम लोग PITUITARYGLAND में बात करेंगे, क्योंकि ये hormones PROLACTIN हो, चाहे वो melanocyte stimulating, melanocyte stimulating hormone हो, ये HOEMONE प्रोड्यूस कौन कर रहा है?
कौन प्रोड्यूस कर रहा है? PITUITARYGLAND प्रोड्यूस कर रहा है। बट हमारे लेक्चर का नाम क्या है? HYPOTHALAMUS. तो हम लोग अपने पोर्शन से बाहर नहीं जाएंगे। बट जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो PITUITARYGLAND के बारे में होगा, तो उसमें हम लोग PROLACTIN का फंक्शन, ग्रोथ HORMONE का फंक्शन, ये सारे फंक्शंस के बारे में हम बात करेंगे। फिलहाल हमको बस लिस्ट ऑफ HORMONE बनाना है, लिस्ट ऑफ HORMONE बताना है जो HYPOTHALAMUS प्रोड्यूस करता है। तो पांचवा HORMONE था melanocyte stimulating hormone RELEASINGFACTOR। ये intermediate lobe of PITUITARYGLAND को स्टिमुलेट करता है और मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग HORMONE प्रोड्यूस होता है। पांच के बाद नंबर सिक्स, जिस तरीके से ये melanocyte stimulating hormone MSH RELEASINGFACTOR है, ये MSH इनहिबिटरी फैक्टर है, ये स्टॉप करेगा। ये इंटरमीडिएट लोब को बोलेगा कि तू मिलेनो, मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग HORMONE प्रोड्यूस मत कर। नंबर सिक्स के बाद फिर नंबर सेवन HORMONE होता है गोनाडोट्रोपिन RELEASINGFACTOR। तो आप देख सकते हैं कि गोनाडोट्रोपिन, जीएन का मतलब होता है गोनाडोट्रोपिन, आरएच का मतलब होता है रिलीजिंग HORMONE, या हम इसको RELEASINGFACTOR भी बोलते हैं। ये जो HORMONE है ये स्टिमुलेट करेगा एंटीरियर पिट्यूटरी को टू प्रोड्यूस गोनाडोट्रोपिन HORMONE। नंबर सेवन के बाद नंबर एट, जो नंबर एट है इसको हम बोलते हैं ACTH RELEASING HORMONE, एड्रीनोकॉट-, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक रिलीजिंग HORMONE। अब ये जो रिलीजिंग HORMONE है ये किसको स्टिमुलेट करेगा? ये एड्रिनल GLAND को स्टिमुलेट करेगा। देवियों और सज्जनों, ये जो एड्रिनल GLAND होता है या ये जो किडनी होता है, इसके अंदर हमेशा दो पार्ट पाया जाता है। एक तो होता है कॉर्टेक्स और दूसरा होता है मेडुला। अम, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मीनिंग लिखता हूँ। हाँ, Is that clear? Everybody focus here. Cortex का मतलब होता है आउटर जोन या आउटर एरिया, मेडुला का मतलब होता है इनर जोन या इनर एरिया। क्लियर है? तो ये जो ए आर एच है, ए आर एच का फुल फॉर्म क्या है? एड्रीनो, मतलब एड्रिनल GLAND के बारे में बात हो रही है। ये एड्रिनल GLAND आपके बॉडी का स्ट्रेस GLAND है, ये GLAND भी हमारे सिलेबस में है। कॉर्टिको का मतलब होता है कॉर्टेक्स, ट्रॉपिक का मतलब होता है growth and development. So adrenocortico, adrenocorticotropic releasing hormone ये किसको स्टिमुलेट करेगा? ये स्टिमुलेट करेगा एंटीरियर पिट्यूटरी को, और अब ये प्रोड्यूस करेगा एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिन HOEMONE. तो एंटीरियर पिट्यूटरी एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिन HOEMONE प्रोड्यूस करेगा और इसका जो काम है वो हम लोग PITUITARYGLAND में फोकस करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक नंबर 8 है। नंबर 8 के बाद नंबर 9 इज द लास्ट HOEMONE. इसका नाम क्या है? इसका नाम है थायरोट्रोपिन रिलीजिंग HOEMONE. क्या नाम है इसका? थायरोट्रोपिन रिलीजिंग HOEMONE. अब ये जो थायरोट्रोपिन रिलीजिंग HOEMONE है, ये जो थायरोट्रोपिन रिलीजिंग HOEMONE है, ये जो पर्टिकुलर HOEMONE है ये कौन प्रोड्यूस कर रहा है? HYPOTHALAMUS प्रोड्यूस कर रहा है। क्या हम लोग पढ़ क्या रहे हैं? हम लोग पढ़ रहे हैं एटलीस्ट 9 hormones which is produced by HYPOTHALAMUS. इसमें से पहली कैटेगरी थी ग्रोथ HOEMONE RELEASINGFACTOR। आपको बचपन में ये बात बताई गई थी कि HYPOTHALAMUS न्यूरो HOEMONE प्रोड्यूस करता है which is nothing but the RELEASINGFACTOR और रिलीजिंग, अ, HOEMONE, या इसको, अ, दूसरी कैटेगरी होती है इनिबिटरी फैक्टर। तो ये रिलीजिंग है, ये इनिबिटरी है, ये रिलीजिंग है, ये इनिबिटरी है, ये रिलीजिंग है, ये इनिबिटरी है। तो आपके HYPOTHALAMUS के 3 HOEMONE रिलीजिंग में भी पाए जाते हैं और इनहिबिटरी में भी पाए जाते हैं, लेकिन आपके बॉडी का, आपके HYPOTHALAMUS का ये जो गोनेडोट्रोपिन है इसका इनहिबिटरी नहीं होता है, ये रिलीजिंग टाइप में पाया जाता है। और एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक का रिलीजिंग HOEMONE पाया जाता है और थायरोट्रोपिन RELEASINGFACTOR का भी रिलीजिंग HOEMONE पाया जाता है, इसका इनहिबिटरी नहीं पाया जाता है। कॉन्सेप्ट क्लियर है? सो थायरोट्रोपिन RELEASINGFACTOR ये किसको स्टिमुलेट करेगा? एंटीरियर पिट्यूटरी को स्टिमुलेट करेगा। क्या प्रोड्यूस करने के लिए? थायरोट्रोपिन नाम का HOEMONE प्रोड्यूस करने के लिए।
सो आई थिंक, uh, ये सारे 9 hormones हैं, uh, जो मैंने आपको बता दिया हुआ है। बाकी के 2 hormones भी है जो ये न्यूरोसिक्रेटरी सेल्स प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन जैसे ही मैंने अपने लेक्चर में मेंशन किया कि HYPOTHALAMUS नौ, nine at least hormone, at least hormone produce करता है जो एंटीरियर पिट्यूटरी या इंटरमीडिएट लोब, क्योंकि ये इंटरमीडिएट लोब को स्टिमुलेट करता है, तो एंटीरियर पिट्यूटरी या तो इंटरमीडिएट लोब को स्टिमुलेट करता है। और, अ, पोस्टीरियर पिट्यूटरी के बारे में हम लोग डायरेक्टली पोस्टीरियर PITUITARYGLAND के बारे में जब हम PITUITARYGLAND बात करेंगे तब हम पोस्टीरियर पिट्यूटरी के बारे में वहाँ पे डायरेक्टली बात कर लेंगे। तो आई थिंक आपको लेक्चर डिफिकल्ट लगा होगा, अ, लेक्चर डिफिकल्ट है भी, लेकिन हमेशा याद रखना HYPOTHALAMUS पढ़ने के बाद विदाउट ज़्यादा देर किए आपको PITUITARYGLAND पढ़ना है, और PITUITARYGLAND जैसे ही पढ़ोगे आपको ये वीडियो एक बार फिर से देखना है तो आपको कॉन्सेप्ट इंटरकनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये जो HYPOTHALAMUS है ये PITUITARYGLAND से ज़्यादा जुड़ा हुआ है, ज़्यादा क्लोजली कनेक्टेड है, है ना। तो आई होप, uh, मैंने आपको पूरी कोशिश की समझाने की और आपको समझ में भी आया होगा। अम, वीडियो देखने के लिए, नोट्स निकालने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much. In case आपको कोई डाउट है तो, अ, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, अ, ताकि मैं आपको इसके बाद वाला जो लेक्चर है उसमें मैं आपके डाउट या एडिशनल पॉइंट्स को कवर कर सकूं। थैंक यू सो मच, आपका धन्यवाद।